Hello everyone, welcome to SK tutorial. आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब अपडेट के बारे में। जैसा कि आप लोगों ने नाम सुना होगा Indian Oil Corporation Limited का, तो इसी में नोटिफिकेशंस आया हुआ है नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए। क्या है Selection Process, कब से आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, कौन-कौन से बच्चे एलिजिबल हैं इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए, यानी कि कौन-कौन से एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस वाले स्टूडेंट जो है इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करने का फी क्या है, Selection Process क्या है, एग्जामिनेशन पैटर्न क्या होंगे, कौन-कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हर एक चीजों को आज के इस वीडियोज में मैं डिटेल में डिस्कशन करने वाला हूं आप सभी के साथ। तो आप लोग पूरे यकीन के साथ इस वीडियोज में लास्ट तक बने रह सकते हैं और मैं आप सभी से प्रॉमिस करता हूं, अगर आप लोग इस वीडियोस को पूरा लास्ट तक देख लेते हैं तो इस रिक्रूटमेंट से रिलेटेड आपके मन में किसी भी तरह का दुविधा, किसी भी तरह का डाउट, क्वेश्चन, प्रश्न नहीं रहेंगे। लेकिन फिर भी अगर रह जाते हैं बाय मिस्टेक से तो आप लोग इस वीडियोस के कमेंट सेक्शंस में लिख करके पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा अगली वीडियोस में उसको कवर कर दूं, लेकिन मैं पहले कोशिश करूंगा अपने तरफ से कि सारा डाउट, आपके क्वेश्चंस, कंफ्यूजन जितने भी हो सकते हैं आपके मन में, मैं अपने साइड से कोशिश करूंगा सबका आंसर इसी वीडियोस में मैं दे दूं। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। लेकिन इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले अगर आप लोग हमारे SK TUTORIAL YouTube channel पे पहली बार विजिट किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर मोर वीडियोस की नोटिफिकेशंस को पाने के लिए। तो चलिए अब हम लोग वीडियोस की शुरुआत करते हैं। यहां पर जो है बेसिकली नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए निकला हुआ है वैकेंसी, जिसके लिए एलिजिबल है डिप्लोमा वाला स्टूडेंट जिन्होंने इंजीनियरिंग डिप्लोमा किया है, ब्रांच के बारे में भी डिटेल में बातें करेंगे, और जिन्होंने आईटीआई किया है, जिसको टेंथ है सिर्फ, जिन्होंने सिर्फ टेंथ किया है, वो सभी बच्चे एलिजिबल हैं। तो डिप्लोमा, बीएससी और आईटीआई और टेंथ है, ये वाले बच्चे एलिजिबल हैं। तो चलिए अब हम लोग डिटेल में शुरू करते हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन जो स्टार्ट होने वाला है ये बेसिकली 22 जुलाई से, जो कि स्टार्ट हो चुकी है। आप लोग फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। कब तक फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं? 28 अगस्त तक है, यानी कि सॉरी माफी चाहूंगा, 21 अगस्त तक आप लोग फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, 21 अगस्त तक, ठीक है। और एग्जाम जो होंगे इसका एग्जामिनेशंस के बारे में भी बता दी गई है। एग्जामिनेशंस ये सितंबर में ले लेंगे, यानी कि क्विक क्विक प्रक्रिया होगा आपका सिलेक्शंस के लिए। एडमिट कार्ड जो अवेलेबल होगा वो 10 सितंबर को अवेलेबल हो जाएगा और एग्जामिनेशन सितंबर में ही है। तो हमको लगता है कि वन वीक पहले अगर एडमिट कार्ड रिलीज होता है तो 17-18 सितंबर को इसका एग्जामिनेशंस भी होंगे। जो एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने का फी रखा गया है वो रखा गया है जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए थ्री हंड्रेड रुपीज का और एससी, एसटी, पीएच के लिए जीरो रुपीज रखा गया है, कोई एग्जामिनेशन फी नहीं रखा गया है। और आप एग्जामिनेशन फी को दे सकते हैं debit card, credit card, net banking के थ्रू आप लोग दे सकते हैं।
इसके बाद इसमें जो मिनिमम एज रखा गया है वो 18 इयर्स रखा गया है, 18 साल रखा गया है और मैक्सिमम एज जो है 26 साल है। एज में रिलैक्सेशन मिल सकता है एज पर द गवर्नमेंट का जो रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, जो IOCL का गैस नॉन एग्जीक्यूटिव के रिक्रूटमेंट के रूल्स के अकॉर्डिंगली। टोटल जो यहाँ पर जो डिवीजन नेम है रिफाइनरीज डिवीजन में मिला है 400 पोस्ट के लिए, 400 पोस्ट के लिए वैकेंसीज आए हुए हैं और पाइपलाइन डिवीजन में 67, 67, 67 वैकेंसीज आए हुए हैं। IOCL Non Executive Exam तो इसमें जो है ना, इसके बारे में दिया गया है सभी कुछ फैक्ट्री वाइज डिटेल्स दिया गया है, जैसे कि junior engineering assistant production refineries division में, यानी कि जिन्होंने भी इंजीनियरिंग डिप्लोमा प्रोडक्शन में किया है वो लोग इसके लिए एलिजिबल हैं। अलग अलग यहाँ पर फैक्ट्रीज हैं IOCL का, जैसे गुवाहाटी, बरौनी, गुजरात, हल्दिया, मथुरा, PRPC पानीपत, डिगबोई और यहाँ पर बहुत सारे और भी दिए गए हैं फैक्ट्रीज के name. Engineering diploma in chemical में किया है कोई भी बच्चा, रिफाइनरी एंड पेट्रोकेमिकल्स में किया है, या फिर बीएससी मैथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री या इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री से किया है, तो वो सभी बच्चे इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। ठीक है, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस 50% मार्क्स में क्वालिफाई कर जाएंगे, एससी एसटी 45% में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पोस्ट जो है आता है junior engineering assistant fourth P and U refineries division में। इसमें भी अलग अलग वही चीजें, फैक्ट्रीज का लोकेशंस दिया गया है कहां कहां पे है, बरौनी, गुवाहाटी और गुजरात, मथुरा, डिगबोई, ठीक है, इस तरह से दिए गए हैं। कहां पर कितना कितना वैकेंसीज है वो भी क्लियरली दिख रहा है। बिहार के जो बच्चे हैं वो बरौनी में 3 वैकेंसीज रिलीज है। इसके लिए कौन कौन एलिजिबल है, आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए फीटर में, इसमें फीटर में, और बॉयलर कॉम्पिटेंसी सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, या फिर अगर ये नहीं है तो आप बीएससी डिग्री अगर है PCM with boiler trade apprenticeship training के साथ, तो आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। या फिर अगर आपके पास इंजीनियरिंग डिप्लोमा है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, तो आप लोग बेसिकली इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। क्लियरली समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट फोर, um, क्या है, P and U O and M refineries divisions में अलग अलग है, पीआरपीसी पानीपत, पारादीप, ये दो जगहों पे डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वाले बच्चे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स भी अगर डिप्लोमा इन इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग है तो वो भी इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं।
इसके बाद हम लोग बात करें जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट, यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ों में बेसिकली एक्सपीरियंस भी मांगा गया है, तो आप लोग इसके डिटेल नोटिफिकेशंस को भी देख सकते हैं। मैं चूंकि यहाँ पर इस वजह से देख रहा हूँ कि सब कुछ एक फॉर्मेट में लिखा गया है, डिटेल नोटिफिकेशन सब चीज़ों को खोल खोल के खोजना पड़ता है, तो यहाँ पर इन शॉर्ट सभी चीज़ों को मैं बता सकता हूँ ईजी वे में, इस वजह से। हालांकि मैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी अभी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो इस तरह से फिर electrical engineering, electrical engineering diploma वाले फिर बच्चे एलिजिबल हैं, ठीक है। Engineering diploma in mechanical engineering जो है, junior engineering assistant, mechanical junior technical assistant refineries division में, जैसे कि Guwahati, Barauni, Haldia, R P R P C, Panipat, Digboi, ठीक है, पारादीप, ये सभी जगहों पे एलिजिबल हैं ये सभी बच्चे। फिर इसका पोस्ट कोड जो है जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए, इसके लिए जो एलिजिबल स्टूडेंट हैं वो इंजीनियरिंग डिप्लोमा इन इंस्ट्रूमेंटेशन या instrumentation and electronics, instrumentation and control engineering, ये सभी जो है ना एक दूसरे का ही सब ब्रांच कह सकते हैं। ये सभी ब्रांच से इन्होंने अगर किसी ने डिप्लोमा किया है तो वो लोग एलिजिबल हैं इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए। जूनियर क्वालिटी कंट्रोल एनालिस्ट, तो इस तरह से दिया गया है। नोटिफिकेशंस को आप लोग अच्छे से पढ़ सकते हैं। कुल मिलाकर के ये नोटिफिकेशंस देख करके ये समझ में आ गया होगा कि टेंथ वाले, बीएससी वाले, डिप्लोमा होल्डर्स वाले, आईटीआई वाले बच्चे इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसके लिए ये सभी बच्चे एलिजिबल हैं। अलग अलग इसके फैक्ट्रीज में, अलग अलग यूनिट्स में जूनियर इंजीनियर के पोस्ट के लिए, टेक्निकल अटेंडेंट के पोस्ट के लिए, पाइप लाइन अटेंडेंट डिवीजन के लिए और अलग अलग जगहों पे अलग अलग फैक्ट्रीज में इसके वैकेंसीज हैं। तो आप लोग इसको चाहें तो भर सकते हैं फॉर्म को। इसका जो बेसिकली डिटेल में अगर नोटिफिकेशंस देखेंगे तो कुछ इस तरह का दिखता है, इसका आपको नोटिफिकेशंस दिखेगा, इसका फुल डिटेल नोटिफिकेशंस, राइट। जब आप लोग इसको चाहेंगे डाउनलोड करने के लिए तो आप लोग इसके ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको डिटेल में वैकेंसीज के बारे में जानकारी दी गई है। उम्मीद करते हैं सभी चीज़ें समझ में आ गया होगा। एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने का जो फी है वो थ्री हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है, तो आप लोग फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ये चीज़ें हमने बता दिया था। अब एग्जामिनेशन पैटर्न के बारे में बातें कर लेते हैं ताकि आप सभी को समझ में आ जाए। देखिए एग्जामिनेशन पैटर्न जो होगा, ये एग्जाम जो होंगे आपका एक ही स्टेज में होगा। दूसरा स्टेज में आपका या तो एलपीटी होगा यानी कि लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट, या फिर फिजिकल टेस्ट होगा, या फिर कह सकते हैं आपका स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। ये सभी चीज़ें हो सकती है, तो डिपेंड्स ऑन द सिचुएशंस क्या चीज़ें होते हैं, लेकिन बेसिकली स्किल टेस्ट करके वो लेंगे, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गया। अच्छा, अब बात कर लेते हैं सीबीटी एग्जामिनेशन जो होगा, जो कि पहला स्टेज होगा, वो कैसा होगा, क्या होगा, उसमें कैसे क्वेश्चंस रहेंगे, किसके सब्जेक्ट से क्वेश्चंस रहेंगे और कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चंस रहेंगे। देखिए प्यारे बच्चों, इस एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चंस रहेंगे वो टोटल 100 क्वेश्चंस रहेंगे। और सबसे अच्छा बात और सरप्राइजिंग बात बताऊं मैं, चलिए बता देता हूं। इस क्वेश्चन, इस एग्जामिनेशंस में निगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी आप क्वेश्चंस को सारा बना करके आइएगा, छोड़ करके नहीं आइएगा। क्वेश्चन छोड़ना पाप है। ये क्वेश्चन एकदम कॉन्सेप्ट को क्लियर एकदम माइंड में बैठा लीजिएगा, क्योंकि इस एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस, एग्जामिनेशंस के क्वेश्चंस को अगर आप गलत अटेम्प्ट करते हैं तो निगेटिव मार्किंग नहीं है। तो फिर क्या करना है, तो फिर आपको करना क्या है, सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। अब बात करते हैं कौन से सब्जेक्ट से कितने मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो जो बेसिकली 100 क्वेश्चंस रहेंगे, जिसमें से 75 क्वेश्चंस जो रहेंगे वो रहेंगे आपका टेक्निकल, आपका ब्रांच पेपर से। कितना क्वेश्चन? 75 क्वेश्चंस। अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए, इसको मैं दिखा भी देता हूँ, इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशंस में ही लिखा हुआ था कहीं पर, मैंने पढ़ा है इसको डिटेल में, अगर मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो आप लोग भी इसको देख सकते हैं इसमें, ठीक है। हमने इस नोटिफिकेशंस में पढ़ा है कहीं पर, ठीक है। तो बेसिकली 75 क्वेश्चंस जो रहेंगे वो किससे रिलेटेड रहेंगे? वो आपके टेक्निकल से रिलेटेड रहेंगे, ठीक है। और इसके बाद नॉन टेक्निकल पार्ट आ जाते हैं 25, तो उसमें से मैथ्स रहेंगे, रीजनिंग रहेंगे और जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस रहेंगे। क्या क्या रहेंगे? मैथ्स रहेंगे, रीजनिंग रहेंगे और जनरल अवेयरनेस रहेंगे। तो 10-10 मार्क्स के मैथ रीजनिंग रहेंगे, ठीक है, और आपको जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस भी देखने को मिलेगा, राइट। तो ये सभी चीज़ें इस नोटिफिकेशंस में दी गई है, आप लोग देख सकते हैं अपना। और मैंने बता ही दिया है अलग अलग कैटेगरीज का क्वालिफाइंग जो मार्क्स है वो अलग अलग है। यहाँ पर देख सकते हैं 15 मार्क्स का जो रहेगा वो आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी रहेगा और 10 मार्क्स का जो रहेगा वो जनरल अवेयरनेस का, यानी कि 25 मार्क्स हो गए। और टोटल सब्जेक्ट नॉलेज का 75 मार्क्स का क्वेश्चन, 100 क्वेश्चंस रहेंगे। और 100 क्वेश्चंस में आपको बेसिकली क्या करने हैं, सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कर देने हैं, क्योंकि निगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन होंगे नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस से आपका सिलेक्शन। यानी कि अगर एग्जामिनेशंस एक से ज़्यादा शिफ्ट में होते हैं, और डेफिनेटली होंगे ही क्योंकि ये कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस है और हर बच्चा प्रिपरेशंस कर रहा है, तो एक से ज़्यादा शिफ्ट होगा ही। तो और अगर एक से ज़्यादा शिफ्ट होता है तो क्या होगा, नॉर्मलाइजेशन मेथड से बेसिकली इसमें आपका सिलेक्शन होगा। तो नॉर्मलाइजेशन का क्या फॉर्मूला लगाया जाएगा वो सभी चीज़ें इस डेट इसमें दिया गया है। एडमिट कार्ड कब रिलीज होंगे एग्जामिनेशन से वन वीक पहले, ये सभी इंफॉर्मेशन को इस नोटिफिकेशंस में दे दी गई है। तो आप लोग इसको आराम से फॉर्म को फिलअप अगर करना चाहते हैं तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। किसी भी तरह का हेल्प चाहिए, किसी भी तरह का जानकारी चाहिए, किसी भी तरह का आप सजेशन लेना चाहते हैं तो आप लोग जो है बेसिकली इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लेकर के भेज सकते हैं। और हाँ, अगर आप लोग प्रिपरेशन करना चाहते हैं इस एग्जामिनेशन का तो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर से SK TUTORIAL ऐप को और जुड़ सकते हैं हमारे साथ पेड बैच में और अपना प्रिपरेशंस को बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं इस एग्जामिनेशन से रिलेटेड। अगर आपका ब्रांच इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इंस्ट्रूमेंटेशन है तो आप लोग अवश्य जुड़िएगा हमारे साथ, क्योंकि हम लोग अभी फिलहाल ये सभी ये तीन ब्रांच के बच्चों को ही बेसिकली कंटेंट या फिर क्लासेस प्रोवाइड कर रहे हैं। इन फ्यूचर में भी अगर इसी तरह से आप लोगों का प्यार सपोर्ट बना रहा तो और सभी ब्रांचेस के भी क्लासेस हम लोग प्रोवाइड कर पाएंगे। तो इसी विचार के साथ रखते हैं आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। मिलेंगे बहुत जल्द ही अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।